श्रीगंगानगर के छात्र गुटों में तीन पुली पर फायरिंग, पुरानी रंजिश का मामला। श्रीगंगानगर के हिन्दुमलकोट मार्ग पर तीन पुली पर आज सुबह फायरिंग हो गई। इससे इलाके में दहशत फैल गई। पुलिस फायरिंग करने वालों की पहचान करने का प्रयास कर रही है। छात्र गुटों में पुरानी रंजिश को लेकर फायरिंग होना बताया गया है। इस घटना को लेकर आज दोपहर तक कोई भी मुकदमा दर्ज नहीं हुआ था। मिली जानकारी के अनुसार सुबह करीब 11 बजे एक राहगीर की सूचना पर कोतवाली और जवाहर नगर पुलिस मौके पर पहुँची। जब तक पुलिस मौके पर पहुँची, तब तक कुछ युवक कालिया मार्ग और कुछ युवक मोहनपुरा मार्ग से फरार हो चुके थे। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार कुछ युवक स्विफ्ट कार और बाइक पर सवार होकर तीन पुली के निकट कालिया मार्ग पर गुरुद्वारे के निकट पहुँचे और उन्होंने हवाई फायरिंग कर दी। इससे लोग भयभीत हो गए। कुछ युवकों ने दूसरे पक्ष के युवकों के बाइक भी तोड़ दिए। युवकों में झगड़ा फसाद देखकर एक राहगीर ने पुलिस को इसकी सूचना दी। चंद मिनटों में ही फायरिंग करके युवक फरार हो गए। मौके पर पहुँचे जवाहर नगर पुलिस थाना प्रभारी प्रशांत कौशिक ने लोगों से घटनाक्रम के बारे में जानकारी चाही, लेकिन लोगों ने कुछ भी बताने से इनकार कर दिया। पुलिस इलाके में लगे सीसीटीवी कैमरे की फुटेज खंगाल कर फायरिंग करने वालों की पहचान करने का प्रयास कर रही है। सूचना मिलने पर कोतवाली पुलिस थाने से एएसआई ओम भी मौके पर पहुँचे। पुलिस के गश्ती दल भी वहाँ पहुँच गए थे। एएसआई के अनुसार मौके पर दो फायर होने की पुष्टि हुई है। दोनों पक्ष छात्र ही बताए जाते हैं। छात्र संघ चुनाव को लेकर छात्रों में रंजिश होने की बात सामने आई है। जब तक पुलिस मौके पर पहुँची, तब तक दोनों पक्ष वहाँ से जा चुके थे।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।